हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निरंजन सिंह और आज मैं आपके लिए लाया हूं एक गुड न्यूज़। जो भी स्टूडेंट या जो भी लोग uk ट्रैवल करने वाले हैं उनके लिए बहुत बहुत ही बड़ा गुड न्यूज़ है कि uk ने इंडिया को Red List Country से रिमूव करके Amber List Country में डाल दिया है, जिससे अब आपको कोई भी गवर्नमेंट hotel quarantine करने की ज़रूरत नहीं है। सही सुना दोस्तों आपने कि इंडिया को रिमूव कर दिया Red List Country से और अब वो Amber List Country में है। बट इसका ये मतलब नहीं है कि आपको कोई भी रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। अब जैसे कोविड से पहले uk ट्रैवल करते थे वैसे ट्रैवल कर सकते हो, नहीं, कुछ कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, वो सब हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए जानते हैं क्या रिस्ट्रिक्शंस है। तो दोस्तों, इंडिया अभी भी Red List Country में है और 8 अगस्त तक वो Red List Country में ही रहेगी। जैसे कि 4 अगस्त को uk गवर्नमेंट ने डिक्लेयर कर दिया है कि India is removed from the Red List Country, but ये एप्लीकेबल होगा 8 अगस्त से। तो जो भी, भी लोग या जो भी स्टूडेंट ट्रैवल कर रहा है 8 अगस्त से पहले, वो उनको सभी क्राइटेरिया जो कि अभी चलता आ रहा है वो सब फॉलो करना पड़ेगा। मीन्स hotel quarantine और वो सब उनको करना ही पड़ेगा। बट हाँ, अगर आप 8 अगस्त के बाद आते हो तो 8 अगस्त के बाद इंडिया Amber List Country में चला जाएगा, जिससे कुछ कुछ रूल्स में चेंजेस हैं। तो चलिए देखते हैं क्या क्या रूल है। सबसे पहले हम इधर डिस्कस कर लेते हैं कि अगर आप आठ, 8 अगस्त से पहले आते हो, मीन्स जब इंडिया Red List Country में है, तब क्या क्या रूल्स रहेंगे। uk आने से पहले आपको, अ, कोविड का टेस्ट कराना पड़ेगा, जिसका रिपोर्ट नेगेटिव आना चाहिए और जो विद इन 72 आवर्स के अंदर का होना चाहिए। और आपको एक hotel quarantine बुक करना पड़ेगा, गवर्नमेंट hotel quarantine बुक करना पड़ेगा, इंक्लूडिंग 2 कोविड टेस्ट, और पैसेंजर लोकेटर फॉर्म आपको फिल करना पड़ेगा। अ, ये चीज़ें आपको करना पड़ेगा अगर आप 8 अगस्त से पहले आते हो तब। और आने के बाद आपको 10 डे hotel quarantine रहना पड़ेगा और उसी hotel quarantine के टाइम आपको 2 कोविड टेस्ट करना पड़ेगा, जो कि hotel quarantine के पैकेज में ऑलरेडी इंक्लूडेड है, जो कि सेकेंड डे और एट्थ डे होता है। और no exception for, uh, fully vaccinated people. उसके बाद अगर आप एट्थ के बाद अगर आप आने का प्लान कर रहे हो तो गुड न्यूज़ है, अ, तब तक वो इंडिया Amber List Country में चला जाएगा। तो उस, उस केस में रूल्स जो है एम्बर लिस्ट के एप्लीकेबल होंगे। तो उस केस में अगर आप, अ, इंग्लैंड आने से पहले आपको कोविड का जो टेस्ट है नेगेटिव रिपोर्ट आपको चाहिए, जो कि वैलि-, जिसकी वैलिडिटी 72 आवर्स, विद इन 72 आवर्स होनी चाहिए। उसके बाद आपको, अ, hotel quarantine बुक करने की ज़रूरत नहीं है, बट आपको कोविड के 2 टेस्ट बुक करना पड़ेगा और, अ, पैसेंजर लोकेटर फॉर्म आपको फिल करना होगा। uk आने के बाद आपको होम क्वारंटाइन रहना पड़ेगा 10 दिन के लिए आप कहीं पे भी रह सकते हो, आपके घर पे रह सकते हो या आप अपना खुद का प्राइवेट होटल बुक करके दस दिन वहाँ रह सकते हो। और आपको दो टेस्ट करने पड़ेंगे सेकेंड और एट्थ डे में। तो AMBER LIST COUNTRY में फुली वैक्सीनेटेड लोगों को भी एक्सेप्शन मिला है। तो उसमें एक्सेप्शन में ये है कि आपको क्वारंटाइन करने की ज़रूरत नहीं है और आपको एट्थ डे का कोविड टेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको सेकेंड डे का ही कोविड टेस्ट करना है और उसके उसके अलावा आपको कोई भी रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। UK का फुली वैक्सीनेटेड का क्राइटेरिया इधर आपको समझना ज़रूरी है कि अगर आप इंडिया से दोनों डोज लेते हो, कोविशील्ड या कोवैक्सीन लेते हो, तो उसकी वो वैलिड नहीं है, उसको फुली वैक्सीनेटेड नहीं कंसिडर करता है UK गवर्नमेंट। UK गवर्नमेंट ने क्लियरली अपने ऑफिशियल साइट में बोल दिया है, जो भी लोग यूके से, यूएस से या यूरोप के कुछ कंट्री से वैक्सीनेटेड हैं, दोनों डोज लिया है, उन्हीं को UK government fully vaccinated consider करेगी और उन्हीं के लिए वो फुली वैक्सीनेटेड का जो भी क्राइटेरिया है वो एप्लीकेबल होगा और किसी के लिए नहीं होगा। तो अगर आप इंडिया से वैक्सीन लेते हो, दोनों वैक्सीन लिए हो या वैक्सीनेटेड हो, तो उसको फुली वैक्सीनेटेड क्राइटेरिया में नहीं आएगा और आपको जो विदाउट वैक्सीनेटेड वाली जो चीज़ें हैं, मीन्स होटल क्वारंट होम क्वारंटाइन और कोविड टेस्ट, वो आपको करना ही होगा। तो होप दोस्तों आपको ये न्यूज़ सुन के अच्छा लगा होगा और सभी स्टूडेंट को लिए कांग्रेट्स जो प्लान कर रहे हैं यूके आने के लिए और सितंबर इनटेक में एडमिशन लेने के लिए, तो उन सभी के लिए कांग्रेट्स। और अगर आपको कोई भी information related to UK travel या रिलेटेड टू यूके चाहिए होगा तो आप वीडियो में कमेंट करें, उसका रिप्लाई हम देंगे। होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay safe, stay healthy. धन्यवाद।